Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of NewsSimplified। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Coastal Vulnerability Index के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखते हैं कि आखिर ये न्यूज़ में क्यों है। देखिए, recently Indian National Centre for Ocean Information Services, जिसे शॉर्ट फॉर्म में INCOIS कहा जाता है, इन्होंने Coastal Vulnerability Index that is called CVI को प्रिपेयर किया है। और इसी के रेफरेंस में गवर्नमेंट ने लोकसभा में भी कहा था कि इंडियन कोस्टल जितने भी हैं उसके 33.6% इंडियन कोस्ट के एरिया रेट ऑफ इरोजन अलग अलग तरह का है, मीन्स वहाँ पे वल्नरेबिलिटी देखने को मिल रही है। तो ऐसे में इस वीडियो में हम समझेंगे कि Coastal Vulnerability Index क्या है और इसके कौन-कौन से पैरामीटर्स होते हैं जिस पर बेस्ड होता है ये, और साथ ही साथ INCOIS के विषय में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Coastal Vulnerability Index के बारे में। देखिए, रिसेंटली INCOIS, जिसे Indian National Centre for Ocean Information Services के नाम से जाना जाता है, इन्होंने जितने भी हमारे कोस्टल स्टेट हैं उनका वल्नरेबिलिटी असेसमेंट किया और इसके लिए इन्होंने 156 मैप्स बनाए और इन मैप का स्केल रखा वन is to one lakh और इसी पे बेस्ड है पूरा का पूरा ये Coastal Vulnerability Index। इसी में कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं उन्हें भी हम समझेंगे। देखिए, ये Coastal Vulnerability Index जितने भी स्टेट हैं, ये हमारे कोस्टल स्टेट हैं, वहाँ पे फ्यूचर में सी लेवल कैसा रहने वाला है, वहाँ बढ़ने वाला है या कम होने वाला है, उन सारी चीज़ों का असेसमेंट करता है और कहाँ कहाँ हेल्पफुल होने वाला है ये हम इसे समझेंगे। देखिए, तो अब बात करते हैं जरा हम पैरामीटर्स की। देखिए, पैरामीटर्स में मेनली इसमें 7 पैरामीटर यूज किए जाते हैं। ये कौन-कौन से हैं देखते हैं। सबसे पहला है टाइडल रेंज, किस स्टेट में टाइडल रेंज कैसा है, जहाँ मान लीजिए हो सकता है gujarat में अलग हो, उड़ीसा में अलग देखने को मिले। वेव हाइट कितनी होती है वहाँ पर, हो अलग अलग एरिया में, आंध्र प्रदेश में अलग वेव हाइट देखने को मिलता है, tamil nadu में अलग देखने को मिलता है। फिर कोस्टल स्लोप कैसा है, आप अच्छी तरह समझ सकते हैं gujarat का कोस्टल स्लोप अलग होगा, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का में भी वेस्ट बंगाल का अलग अलग कोस्टल स्लोप होगा। इसके बाद कोस्टल एलिवेशन कैसा है वहाँ पे, शोर लाइन चेंज रेट कैसा है, वहाँ की जियोमॉर्फोलॉजी कैसी है, और साथ ही साथ historical relative sea level change है वो कैसा है, इन सारे पैरामीटर पे बेस्ड होता है हमारा CVI, जिसे हम Coastal Vulnerability Index के नाम से जान रहे हैं। और ये यूजफुल कहाँ होने वाला है हमारे लिए? देखिए, यूजफुल होगा हमारे जितने भी coastal disaster management है उसमें हेल्पफुल होगा, और साथ ही साथ हमारी जो बिल्डिंग रेजिलिएंट कोस्टल कम्युनिटी है उनके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो अब बात करते हैं कि इस रिपोर्ट के की फाइंडिंग क्या हैं, कौन-कौन से स्टेट की कैसी कंडीशन है, उसे एक एक करके समझते हैं। देखिए देखिए जहाँ तक इस रिपोर्ट में बताया गया है कि gujarat स्टेट की सबसे ज़्यादा कोस्टल एरिया वल्नरेबल है, और इस रिपोर्ट में कहा गया कि 124 किलोमीटर gujarat का जो कोस्ट लाइन है उसका 124 किलोमीटर एरिया वल्नरेबल है, जो कि पूरे के पूरे कोस्ट लाइन का 5.36% है। ये तो बात होगी gujarat की, आप समझ भी सकते हैं gujarat के सबसे ज़्यादा एरिया सी लाइन में देखने को मिलता है। तो अब बात करते हैं टॉप 5 कौन-कौन से हैं। देखिए, इसके बाद नंबर आता है tamil nadu का।
tamil nadu के 65 kilometre area coast line area vulnerable है, जो कि पूरे के पूरे कोस्ट लाइन एरिया का 6.38% है। इसके बाद नंबर वेस्ट बंगाल का आता है, उसके बाद कर्नाटका का आता है, फिर उड़ीसा का नंबर आता है और andaman nicobar का आता है। यहाँ पर ये समझने वाली बात ज़रूरत है कि आंध्र प्रदेश यहाँ पे सबसे कम कोस्ट लाइन देखने को मिला है जहाँ वल्नरेबल कंडीशन कम है, मीन्स यहाँ पर ओनली 6 किलोमीटर एरिया वल्नरेबल है। तो ये तो बात हो गई टॉप 5 स्टेट की। 6-7 स्टेट भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इनका डेटा भी आप यूज कर सकते हैं, मे भी हो सकता है कभी प्री में पूछ लिया जाए या मेंस के एग्जामिनेशन में आप इसे यूज कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं हम जरा Indian National Centre for Ocean Information Services के बारे में। देखिए, मिनिस्ट्री ऑफ earth sciences के अंडर में एक ऑटोनोमस बॉडी है। ये पॉइंट यहाँ पर समझना जरूरी है। ऑटोनोमस बॉडी है क्योंकि मे भी कभी-कभी यूपीएससी या किसी पीसीएस एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ऑटोनोमस बॉडी है या नहीं है। तो यहाँ पर रिकॉल करेंगे कि ऑटोनोमस बॉडी है जो 1999 में एस्टेब्लिश हुई थी और साथ ही साथ ये earth system sciences of organisation के एक यूनिट के तौर पे भी काम करता है। तो होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। Thanks for watching.
CurrentAffairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack ias with our CurrentAffairs classes.